बॉलिवुड की अपने समय की जानी मानी अभी नेत्री नाजी माने बॉलिवुड की कई फिल्मों में कई बार रिप सीन फिल्म आये हैं और आज के बराबर पहले की फिल्मों में ऐसे सीन काफी शूट किये जाते थे ऐसी ही कई पुरानी फिल्मों की कहानी जिसमें विल्यन हीरो की बेहन की रिप कर देता था और फिर हीरो इसका बदला लेता था बॉलिवुड फिल्मों में रिप सीन आज से नहीं बलकी साथ के द फिल्मों के एही एक खासित हुआ करती थी कि पूरी की पूरी फिल्मे की रिप सीन के कारण किच चाया तती थी आपने कई बार देखा होगा कि इन फिल्मों में रिप सीन बहुत ज्यादा होते थे लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि वो कौन सी अभीनीतरी जिसमें बड़े पर्दे पर सबसे ज्यादा बार इस तरहें के सीन शूट कराए हैं आज हमा को उस अभीनीतरी के बारे में बताते हैं जिसका रूब पहले पर्दे पर सबसे ज्यादा बार रिप हुआ है इस अभीनेत्री का नाम नाजिमा है और इन है बॉलिवुद में बेस्ट सपोर्टिंग एट्रेस के रूप में जाना जाता है 1972 में फिल्म बेही मान में अपनी जवर्दस एक्टिंग के लिए उन्हें फिल्म फिर आवार्ड से भी नावाजा जा चुका है इस अभीनेत्री का फिल्मी करियर बहुत शानदार रहा था लेकिन महाज 27 साल की उम्र में ही कैंसर के कारण इस अभीनेत्री की मौत हो गई थी अभीनेत्री नाजिमान आकेवल बेहर्द सुतन थी बलकि वो एक बेहतरीन एक्ट्रेस भी थी उन्होंने ज़्यादा तर फिल्मों में हीरो की बेहन का किरदार ही निपाया है या फिर ही रोल की सहेनी का काफी फिल्मों में बेहन के किरदार को आदा करने आई नाजिमा को बॉलिवुड की बेहन ही कहने जाने लगा था एक टेरिस नाजिमा अपनी सफलता से खुश तो थी लेकिन उन्हें ये नलाल भी था कि वह डाय एरक्टर्स को उनमें लीच हिरो इंगाली बात नजर नहीं आती थी आपको बता दे कि नाजिमा को हमेशा हिरो की बेहन के रोल ही ओफ किये जाते थे वो शायद इसलिए क्योंकि नाजिमा कभी भी इनकिरदारों में असफल नहीं रही है नाजिमा को बॉलिवुड की एक अच्छी अभिनेत्री बनकर अपनी अलग पहचान बनानी थी लेकिन वह बॉलिवुड की केवल बेहन बनकर ही रह गई इसी तरह आपको कुछ गण तरह न्यूस रिपोर्ट्स आते रहेंगे तो दोस्तों जल्दी इस वीडियो को लाइक करो और सब्सक्राइब करें धन्यवाद